आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न है, समीपस्थ संवलित नलिका के बारे में इनमें से कौन सा कथन सही है? यदि हम बात करें यहाँ पर सबसे पहले देखते हैं कि यह जो सम, समीपस्थ संवलित नलिका होती है इसको हम पीसीटी भी कहते हैं। तो यह पीसीटी से संबंधित यहाँ पर कुछ कथन दिए गए हैं, हमें पता लगाना है कौन सा सही है। तो सबसे पहला कथन है, यह नलिका सरल स्तंभाकार ब्रुश बॉर्डर वाली उपकला से बनी होती है। तो यदि हम बात करें तो यह स्तंभाकार नहीं होते हैं, यहीं पर समझने वाली बात है, यह कैसे होते हैं, यह होते हैं घनाकार। तो यानी पहला वाला हमारा गलत हो जाता है। अब हम चलते हैं दूसरे की ओर। दूसरा कहता है लगभग सभी आवश्यक पोषक तत्व 70 से 80 फीसदी जो होते हैं वह विद्युत अपघट्य और जल का पुनः अवशोषण भी इसी भाग द्वारा होता है। तो यह विकल्प जो है वह सही विकल्प है, यानी कि हम यहां लिखते चलते हैं सिर्फ दूसरा अभी तक हमें सही मिला है और पहला जो था वह गलत हो गया है। अगला विकल्प की ओर चलते हैं। यह विशेष रूप से हाइड्रोजन आयन, अमोनिया और पोटैशियम आयन का निस्यंदन में स्रावण करती है। तो यह भी बिल्कुल सही बात है, यह इसको स्रावित कर देती है निस्यंदन में। और वहीं सबसे महत्वपूर्ण बात, यह जो हाइपो कार्बोनेट होता है, यानी हाइपोकार्बोनेट यानी कि हम जिसको बोलेंगे HCO3 minus, इसका ये क्या करती है, इसका अवशोषण करती है, यह इसका अवशोषण करती है। और बाकी ये जो सारे बचे, यानी कि कौन कौन से बचे, हाइड्रोजन आयन, अमोनिया आयन और यहां पर एक और हमारे सामने आयन है, वो क्या, वो है पोटैशियम आयन। तो इन सबको ये क्या करती है, इन सब का, इन सबको यह स्रावित करती है, यानी बाहर निकाल देती है अपने से। और हाइपोकार्बोनेट जो होता है उसको क्या करती है, अवशोषित कर लेती है। यानी कि यह विकल्प हमारा सही होता है, यानी कि अभी इसके साथ साथ तीसरा विकल्प भी सही हो चुका है। अब चौथे विकल्प की ओर चलते हैं। चौथा विकल्प कह रहा है यह वृक्काणुओं का सबसे संवलित भाग होता है और यह क्या होता है, वृक्क के मध्य मध्यांश में होता है। तो यदि हम बात करें तो सबसे ज्यादा संवलित भाग कौन सा होता है, ये वो होता है कौन सा, लूप ऑफ हेनले। और यदि हम बात करें तो लूप ऑफ हेनले ही मध्य भाग में होता है, जैसा कि हम समझ चुके हैं। तो यह विकल्प हमारा गलत हो जाता है। तो हमारे सही विकल्प कौन कौन से आए, दो और तीन। अब हम विकल्प में खोजेंगे यहाँ पर कहां कहां दिए हैं, तो ये वाला विकल्प हम देख सकते हैं, दो और तीन हमारे प्रश्न का सही विकल्प है। बाकी तीनों विकल्प जो है वह गलत उत्तर है। आशा करता हूं आपको आपके प्रश्न का उत्तर समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज़्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।